Welcome to online class RAMRAJI inter college Narayanpur, Pritampur, Hirapur Ambedkar Nagar में आपका स्वागत है। गुड मॉर्निंग बच्चों। जैसा कि हम लोग दो क्लास ले चु पढ़ चुके थे, एक तो क्लास के माध्यम से, एक वर्चुअल क्लास के माध्यम से, ठीक है ना। कुछ कारणवश ये चैप्टर नहीं कंप्लीट हो पाया सोल्यूशन का। आज हम लोग सोल्यूशन पर फिर से एक बार जो कुछ पॉइंट पढ़ाया गया है उस पर चर्चा करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पर या उसके सोल्यूशन के नेक्स्ट टॉपिक पर बात करेंगे। तो हम लोग पढ़े थे विलयन। तो बच्चों सभी लोग को पता है कि विलयन कहते किसे हैं, क्यों हम पढ़ाए थे आप लोगों को कि विलयन कहते किसे हैं। तो उसमें जो उसका जो जनरल डेफिनेशन था, दो या दो से अधिक समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। क्यों? जैसे मान लीजिए जल में थोड़ी चीनी डालकर उसे हिलाने पर चीनी जल में अदृश्य हो जाता है, अर्थात विलीन हो जाता है, अर्थात घुल जाता है, तथा चीनी जल एक पारदर्शक समांगी मिश्रण अर्थात विलयन बन जाता है। तो इसे हम विलयन को परिभाषित कर सकते हैं। इसके बाद इसमें विलयन में आता है विलायक और विलेय, जिसे कहते हैं सॉल्वेंट और सॉल्यूट, ठीक है। तो जो विलयन के जिस घटक की मूल भौतिक अवस्था, जो विलयन होता है, विलयन के जिस घटक की मूल भौतिक अवस्था विलयन जैसी होती है उसे विलायक कहते हैं। और दूसरे घटक को अर्थात विलीन हुए पदार्थ को क्या कहते हैं, विलेय कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप लोग शरबत बनाए होंगे घर पे, ठीक है ना। जब शरबत बनाए होंगे तो उसमें जल होता है और क्या होता है, चीनी होता है या गुड़ होता है, ठीक है ना। तो जब जल में डालती हो चीनी को तो जो जल होता है एज सलूशन विलयन जैसा होता है, लेकिन जो गुड़ होता है, चीनी होता है, वो कैसा होता है, उसमें विलीन होता है। तो कह सकते हैं दूसरे घटक को अर्थात विलीन हुए पदार्थों को क्या कहते हैं, विलेय कहते हैं, राइट। इसके बाद बात करते हैं विलयन के प्रकार, टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन। जो विलयन होता है वो तो होता है नौ प्रकार का होता है। तो विलयन को निम्नलिखित प्रकारों में विभाजित किया गया है। ठोस का ठोस में, द्रव का द्रव में, गैस का गैस में, ठोस का द्रव में, द्रव का गैस में, गैस का द्रव में, ठोस का गैस में, द्रव का ठोस में, गैस का ठोस में, ठीक है ना। इस प्रकार से फिर नेक्स्ट पॉइंट बनता है तनु विलयन। जो तनु विलयन होता है उसे कहते हैं डाइल्यूट solution. जिस विलयन में विलेय की सांद्रता कम होती है, जिस विलयन में विलेय की सांद्रता कम होती है, उसे तनु विलयन कहते हैं या डाइल्यूट सॉल्यूशन कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप लोगों ने प्रयोगशाला में गए होंगे तो वहाँ पर लिखा रहता है एक डाइल्यूट होता है और एक क्या होता है, कांक होता है या सांद्र होता है। तो जो डाइल्यूट होता है उसमें वाटर मिलाया जाता है मेन रेजेंट में, ठीक है ना। तो जो सांद्र होता है, जिस विलयन में विलेय की सांद्रता अधिक होती है उसे सांद्र विलयन कहते हैं। इसके बाद बात आती है सॉल्युबिलिटी की। जो सॉल्युबिलिटी होती है किसी पदार्थ की वह मात्रा जो निश्चित ताप पर 100 ग्राम विलायक को संतृप्त करने के लिए आवश्यक होती है, पदार्थ की विलेयता कहलाती है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पॉइंट आता है अतिसंतृप्त विलयन। निश्चित ताप पर किसी विलयन को संतृप्त करने के लिए आवश्यक मात्रा से अधिक पदार्थ की मात्रा जिस विलयन में उपस्थित होती है उसे अतिसंतृप्त विलयन कहते हैं। जैसे सोडियम थायोसल्फेट फार्मूला होता है N A two S two O three into five S two O, ठीक है ना। तो ये, ये रहा असंतृप्त विलयन का एग्जाम्पल है। इसके बाद बात करते हैं विलेयता को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है ना। विलेयता को प्रभावित करने वाले का, कारक जो होते हैं उसमें विलयनों की सांद्रता व्यक्त करने की कुछ विधियाँ होती हैं। जो भार प्रतिशतता होता है, तो भार जो प्रतिशतता होता है उसको डिफाइन कैसे करेंगे। सौ ग्राम विलयन में उपस्थित विलेय के ग्रामों की संख्या विलयन की भार प्रतिशतता कहलाती है, ठीक है ना। तो हो जाएगा भार प्रतिशतता इक्वल टू विलेय का भार बटा विलेय विलयन का भार ग्राम में इंटू हंड्रेड, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा इसका भार प्रतिशतता। इसके बाद बात करते हैं विलयन की आयतन प्रतिशतता। सौ एम एल विलयन में उपस्थित विलेय के एम एल मिलीलीटर की संख्या विलयन की आयतन प्रतिशतता कहलाती है। तो हो जाएगा विलयन के आयतन प्रतिशतता बराबर विलेय का आयतन एम एल अपान विलयन का आयतन एम एल इंटू हंड्रेड, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम लोग निकाल सकते हैं विलयन की आयतन प्रतिशतता। इसके बाद अगला पॉइंट बनता है पीपीएम पार्ट पर मिलियन में सांद्रता, विलयन में एक मिलियन अर्थात टेन पावर सिक्स ग्राम में उपस्थित विलेय के ग्रामों की संख्या उसकी पीपी पीपी में सांद्रता कहलाती। पीपी एम में सांद्रता बराबर विलेय का भार ग्राम में बटा विलयन का भार, विलेय का भार ग्राम में बटा विलयन का भार ग्राम में into six into ten power six. इसके बाद बात करते हैं विलयन की नॉर्मलता। देखिए बच्चों, जो विलयन की सांद्रता व्यक्त करने की विधियाँ हैं, इस सब पे क्वेश्चन पुटअप करता है। इस फार्मूले फार्मूले को आप कई बार प्रैक्टिस करिएगा लिख के, ठीक है ना, और इसको याद करिएगा। तो इस फार्मूले पे हम न्यूमेरिकल करवाएंगे। इसके बाद विलयन के एक लीटर में विलयन विलेय के तुल्यांकों की संख्या विलयन की नॉर्मलता कहलाती है। तो विलयन की नॉर्मलता बराबर विलेय के तुल्यांकों की संख्या बटा विलयन का आयतन लीटर में इंटू हंड्रेड। इसके बाद विलेय के तुल्यांक तुल्यांकों की संख्या बराबर विलेय का भार बटा विलेय का तुल्यांकी भार। इसके बाद विलयन की नॉर्मलता बराबर विलेय का भार बटा विलयन का आयतन लीटर में। इसके बाद आगे बात करते हैं विलयन की मोललता क्या होती है। मोलरता होता है, एक मोललता होता है। तो विलयन के एक लीटर में विलयन विलेय के मोलों की संख्या विलयन की मोलरता कहलाती है। इस ताप पर प्रभाव पड़ता है तो हो जाएगा विलयन की मोलरता बराबर विलेय का भार, विलेय का अणुभार बटा विलयन का आयतन लीटर में। इसके बाद बात करते हैं विलयन की मोलरता क्या होती है। एक किलोग्राम विलायक में विलयन विलेय के मोलों की संख्या विलयन की मोलरता कहलाती है, ठीक है ना। इसके बाद विलयन की मोलरता हो जाएगा विलय बराबर में विलेय के मोलों की संख्या बटा विलेय विलयन का आयतन ग्राम में, ठीक है ना। इसके बाद बात करते हैं मूल प्रभाज का। ये मूल प्रभाज इंपॉर्टेंट है। किसी विलयन में सॉरी एक विलयन में किसी घटक विशेष का मूल प्रभाज उस घटक की मूल प्रभाज की संख्या विलयन के सभी घटकों के कुल मूलों की संख्या के अनुपात के बराबर होता है। तो मूल प्रभाज बराबर घटक के मूलों की संख्या बटा विलयन में उपस्थित कुल मूलों की संख्या, ठीक है ना। ये रहा मूल प्रभाज। इस पर हम न्यूमेरिकल करवाएंगे। न्यूमेरिकल देखिए होमवर्क के रूप में। बस आज इतना ही। Thank you.